Once again friend, welcome to your channel. आज वाली इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके एंड्रॉयड से जुड़ी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के बारे में। दोस्तों, अगर आप एंड्रॉयड यूजर हैं, आप किसी को भी फ़ोन करते हैं और फ़ोन के दौरान चाहे इनकमिंग कॉल हो या फिर आउटगोइंग कॉल हो, आपकी जो मोबाइल स्क्रीन है वो ऑफ हो जा रही है, तो इस तरह की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप किस तरह से कर सकते हैं। वीडियो छोटी होने वाली है, सॉल्यूशन 101% मिलने वाला है। तो ज़्यादा समय नहीं गवाते हुए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को और आपको बताते हैं किस तरह आप इस प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को प्रेस करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। आपको सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। ऊपर आपको सर्च बार देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको सर्च करना है कॉल सेटिंग। तो कॉल सेटिंग वाला ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, यहाँ पर आप इस पर क्लिक करिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर इनकमिंग कॉल सेटिंग वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर आप क्लिक करिएगा। यहाँ पर दोस्तों आपके सामने ढेर सारे ऑप्शन आ जाते हैं, लेकिन हमें यहाँ से जो ऑप्शन सेलेक्ट करना है वो है प्रॉक्सिमिटी सेंसर। तो दोस्तों अगर ये यहाँ से ऑन हो रखा है तो आपको इसको यहाँ से ऑफ करना है। तो जैसे ही हमने इसको ऑफ कर दिया तो आप यहाँ पर रीड भी कर सकते हैं, turn off the screen automatically when you are holding the device to your ear during a call. तो गाइज आपको इसको ऑफ करके रखना है, जिसके बाद अगर आपकी कोई भी इनकमिंग कॉल आएगी या फिर आप किसी को आउटगोइंग कॉल करते हैं, उसके दौरान जो आपकी मोबाइल स्क्रीन है वो ऑफ नहीं होगी, वो ब्लैक नहीं होगी। तो इस तरह से आपकी जो प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन हो जाता है। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी, ये छोटी सेटिंग आपके साथ शेयर करनी थी। अगर वीडियो पसंद आई तो बेल आइकन को प्रेस करके हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends, love you all, take care.